छत्रपति शिवाजी महाराज की कहानी लेकर आ रहे हैं रितेश देशमुख, फिल्म के नाम का किया ऐलान। हिंदी सिनेमा के जाने माने अभिनेता रितेश देशमुख अक्सर किसी न किसी वजह से सोशल मीडिया पर छाए रहते हैं, लेकिन इस वक्त उनके सुर्खियों में आने की वजह कुछ खास है। दरअसल हाल ही में एक्टर ने अपने नए प्रोजेक्ट का ऐलान किया है, जिसे एक्टर डायरेक्ट करने जा रहे हैं। जानिए पूरी खबर। हाल ही में रितेश देशमुख ने सोशल मीडिया पर अपने नए प्रोजेक्ट का ऐलान किया है, जो लेजेंडरी छत्रपति शिवाजी महाराज की जिंदगी पर आधारित होगी। रितेश देशमुख ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर कर अपने इस फिल्म के नाम का भी ऐलान कर दिया है। वहीं इसके साथ ही अपने इस पोस्ट में रितेश ने ये भी बताया है कि वो इस फिल्म का डायरेक्शन कर रहे हैं। रितेश देशमुख ने जो पोस्ट शेयर किया है उसमें छत्रपति शिवाजी की झलक देखने को मिल रही है। वहीं इस पोस्टर पर फिल्म का नाम raja shivaji भी लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं पोस्टर के मुताबिक रितेश देशमुख फिल्म का डायरेक्शन कर रहे हैं, जबकि फिल्म के प्रोडक्शन की जिम्मेदारी जेनेलिया देशमुख के साथ ज्योति देशपांडे ने उठाई है। बता दें कि इससे पहले रितेश देशमुख मराठी फिल्म वेड का डायरेक्शन कर चुके हैं। साल 2022 में आई इस फिल्म में रितेश के साथ उनकी पत्नी जेनेलिया डिसूजा देशमुख भी नजर आई थीं, जो बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। वहीं इस वीडियो को शेयर करते हुए रितेश देशमुख ने कैप्शन में लिखा है, छत्रपति शिवाजी महाराज सिर्फ एक नाम नहीं बल्कि एक भावना है। उनकी जयंती के खास मौके पर मैं इस धरती के महान सपूत को श्रद्धांजलि अर्पित करने में आपके साथ शामिल हूँ।